ये देखिए, आज हम बनाने जा रहे हैं braj ki rasoi में आलू के barule, जो बहुत हमारे यहाँ यूपी की बहुत फेमस चाट है, अच्छा खासकर अलीगढ़ की। ये देखिए, एक चम्मच तो मैंने लिया है पिसा धनिया, और ये लिए एक बड़ी एक चम्मच भर के, चाय चम्मच भर के पूरी कश्मीरी मिर्च, और एक चम्मच लिया है नमक स्वादानुसार। इनको छीलते नहीं है, छोटे आलू होते बहुत छोटे, इनको उबाल के ऐसे ही बनाया जाता है वहाँ तो। तो मैंने भी ऐसे ही बनाने की कोशिश की है। और ये देखिए, अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच अरारोट, और अब मैं डालूँगी इसमें चार चम्मच बेसन। हालांकि अरारोट से भी बन जाते हैं, पर मैंने देखा है जो चाट बनाते हैं ना, पूरी भर भर के चाट बनाते हैं अलीगढ़ में, वो बेसन डालते हैं। आप कभी भी देखना, बेसन डालते हैं वो, क्योंकि अरारोट कम डालते हैं, बेसन ज़्यादा डालते हैं। और अब मैंने जो घोल तैयार किया है ना मसाले का, कुछ मसाला भी नहीं है उसमें ज़्यादा, खाली तीन चीज़ें ही तो हैं। और ये देखो, अब मैंने इस पर डाल रही हूँ, ये कश्मीरी लाल मिर्च बहुत ज़्यादा लाल हो गई थी, ये देखिए। फिर मैंने इसमें कलर डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। ये देखिए, अब इन पे कोटिंग हो जाएगी पूरी तरह से, ये चढ़ जाए अच्छी तरह बेसन और अरारोट, सोई में सेक दूंगी। ये देखो, बना लिए मैंने, और बना के अब मैं इन्हें कढ़ाई की तरफ लेके जाऊंगी। हाथ गंदे हो रहे हैं। अब ये चटनी, इसमें मैंने वो तो पालक की चटनी बनाते हैं, मैंने हरा धनिया ताज़ा था, हरा धनिया और मिर्च की चटनी बनाई। वो लोग तो पालक की बनाते हैं तो वो तो भाई उनको तो बेच बेचनी होती है, हमको कोई बेचनी थोड़ी, हमको तो खुद घर पे खानी है। अब मैंने इसमें एक चम्मच जीरा डाल दिया, एक चम्मच से कम अमचूर पाउडर डाला है, स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। और ये देखिए पिस के तैयार है, है ना। वो पालक के पत्ते होते हैं इसलिए ज़्यादा गहरा हरा कलर आता है। अब मैं कढ़ाई में डाल देती हूँ ये barule, सॉरी डालते हैं, अब दिखाऊंगी दोबारा से। ये ऐसे डाले थे मैंने, बन के तैयार हो जाते हैं, झटपट से तैयार हो जाते हैं, कुछ समय नहीं लगता है, लेकिन बहुत स्वादिष्ट लगते हैं, बहुत स्वादिष्ट। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा। ये देखिए, बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं ये। इनको एक बार ज़रूर बना के देखना, अपने बच्चों को खिलाना, परिवार को खिलाना। झटपट से बन जाते हैं, टाइम लगता नहीं है ज़्यादा। बस इनको उबालने में, उबालना भी ज़्यादा नहीं पड़ता, क्योंकि ये सत्तर अस्सी, सत्तर परसेंट उबलने चाहिए, ज़्यादा सीटी नहीं लगानी चाहिए इनमें, क्योंकि ये तलते, तले भी जाते हैं ना, तो बस इतना ही इनको उबालते हैं। मैंने दो सीटी लगाई थी, बस दो सीटी में ही मैंने उतार ली थी ये। ये देखिए सिक गए ना, कितने अच्छे लग रहे हैं। जितने ये देखने में अच्छे लग रहे हैं उतने ये खाने में बहुत स्वादिष्ट थे। ये देखिए भर भर के खाए थे खूब, है ना। ये देखिए अब हमने ये सर्व कर रहे हैं। कटोरी में मैंने ले लिए प्लेट में, और ये हरी चटनी है, थोड़ी गाढ़ी हो गई है, और ये टमाटर की मीठी चटनी है, इसमें कोई रंग वंग नहीं था, इस वजह से ये ऐसी है। पर ये टमाटर की मीठी चटनी है, ये आप डालो मत डालो, हरी चटनी से ही खा लो, वो भी बहुत स्वादिष्ट लगती है। और मैंने थोड़ी सी हरी चटनी डाल दी, और अब इसके ऊपर डाल दूँगी थोड़ा सा दही स्वाद के लिए। घर में ही बन रहे हैं भाई, कैसे भी बना के आपकी मर्जी है, जैसे खाना चाहो वैसे खाइए, बहुत अच्छे लगते हैं। जो भी चीज़ डालो बड़ी स्वादिष्ट लगते हैं ये। ये देखिए, लीजिए और खाइए। आपको तो पता ही है, पहले माता रानी का भोग लगता है हमारे यहाँ। अब ये माँ का भोग लगने के लिए जाएंगे। ये देखिए बरगे तैयार हैं। राधे राधे, मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ अच्छा लेके। खुश रहिए।